विदधाति पूर्वं यो वै वेदाश्च प्रणोति तस्मै तं ह देवमात्मबुद्धिप्रकाशं मुमुक्षुर्वै शरणमहं प्रपद्ये। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अनिर्वाच्य विद्यां द्वितयसचिवस्य प्रभवतो विवर्तायस्यैते वियदनिलतेजो भवनयः। यतश्च भूद्विश्वं चरमचरमुच्चवचमिदं नमामस्तद्ब्रह्मा परिमितसुखज्ञानमृतम्। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। ब्रह्मसूत्र के प्रथम अध्याय तृतीय पाद के पंचम अधिकरण चौदह नंबर सूत्र से चलेगा। देखिएगा आप लोग। प्रथम अध्याय तीसरा पाद अध्याय पाँच का सूत्र नंबर चौदह, दहरा उत्तरेभ्यः, यहाँ से देखिएगा। मिल गया?
हाँ, पेज थ्री फोर्टी नाइन। हाँ जी, मिल गया स्वामी जी।
पेज कितना, पेज नंबर क्या है?
Three forty nine.
Three forty five देखो,
nine forty nine.
Forty nine.
इस अधिकरण का नाम है दहरा अधिकरण है। छांदोग्य श्रुति को लेकर विचार है। दहर उत्तरेभ्य, बोलिए। दहर उत्तरेभ्य। सूत्र में दो पद है। दहर उत्तरेभ्य, दहर प्रथमांत, दहर आकाश। तो शरीर के अंदर छोटा सा आकाश कहा दिया। यह तो शरीर है, शरीर के अंदर हृदय है, हृदय के अंदर बुद्धि रहती है, उसके अंदर परमात्मा ही व्यक्त होता है, उसको दहर आकाश शब्द से कहा। आकाश शब्द परमात्मा का वाचक है। तो अथ यदिदम, ये भाष्य में आएगा कि श्रुति में जो पढ़ा गया दहर वो परमात्मा है, वो परमात्मा है, दहर परमात्मा है। क्यों? उत्तरेभ्य आगे हेतु कहा जाएगा। यावान व अयम आकाश तावान ऐसो अंतर्हृदय आकाश, है ना? तो आकाश की उपमा दी गई। तो इस प्रकार हेतुओं से ये सिद्ध होता है कि दहर यहाँ पर परमात्मा है, ये विचार है। इसमें वैयासिक न्यायमाला में श्लोक है, ये थोड़ा प्रारंभ हुआ था, इसको यहीं से कर लेंगे तो ठीक रहेगा। दहर को बियजीवो ब्रह्मवाकाश शब्दतः व्यस्यात् अथवाल्पत्व श्रुतिर्जीवो भविष्यति, ये श्लोक है। ये जो दहर आया छांदोग्य में, तो वो कहते हैं कि आग भूताकाश है कि जीव है कि परब्रह्म है, ये तीन विकल्प हुआ, ये तीन विकल्प हो रहा है, ये संशय है। पूर्व पक्ष कहता है आकाश शब्द तो आकाश शब्द है, वो तो भूताकाश का वाचक है, इसलिए आकाश शब्द तो बृहत स्यात् अथवा अल्पत्व श्रुते दहर अल्प होता है, ये अल्पत्व श्रुति से जीव भी हो सकता है, जीव छोटा है, जीव को परिच्छिन्न मान करके छोटा मान रहा है वो, इसलिए अल्पत्व का कथन करने से यहाँ पर दहर शब्द से जीव को लेना चाहिए। ये पूर्व पक्षी, पूर्व पक्षी के अनुसार दो कह रहा है, भूताकाश हो सकता है अथवा जीव हो सकता है। सिद्धांत है दूसरे श्लोक में, बाह्याकाश उपमानेन, बाह्याकाश उपमानेन द्युभूम्यादि समाहितः आत्मा अपहत पामत्वात् सेतुत्वाच्च परेश्वरः। तो सिद्धांत है, ये दूसरा श्लोक सिद्धांत है। बाह्य आकाश मान बाहर का आकाश जितना है, अंदर का आकाश उतना है। ऐसा उपमान दिया गया, सादृश्य दिया गया, है ना? इसलिए परमात्मा होना चाहिए, ये बोलते हैं। क्यों? हेतु दिया जा रहा है ना, द्यू भूम्यादि समाहित, द्यू लोक भूलोक, सारा संसार जिसमें आश्रित है, भूताकाश आश्रय कैसे होगा? भूताकाश तो स्वयं उत्पन्न हो रहा है, ये भूताकाश ये संसार का आश्रय नहीं हो सकता है है ना? <clears throat> तो इसलिए परमात्मा होगा, एक हेतु हो गया, आश्रितत्व हेतु हो गया। सारा संसार जिसमें आश्रित है वही दहर है, इसलिए परमात्मा है, वो भूताकाश नहीं हो सकता है। और जीव भी नहीं हो सकता है, क्यों? आत्मा अपहत पापमत्वात्, ये जो आत्मा है वो अपहत पाप पाप पुण्य से रहित है, जीव तो पाप पुण्य युक्त है, इसलिए अपहत रहितत्व होने से अपहत पापमत्व मतलब क्या, पापादि से रहितत्व है, इसलिए वो परमात्मा है। अंत में कहते हैं सेतुत्वात्, लोक की मर्यादा का सेतु है, लोक की मर्यादा का अनुशासन का सेतु है। देखो अपने शरीर में ले लो, चक्षु अपना काम कर रहा है, है ना, रसनेन्द्रिय अपना काम कर, सब अपना अपना जो काम कर रहा है, ये किससे नियंत्रित है? परमात्मा से। ज्ञान उपनिषद भी आप सुन रहे थे, चक्षुषा चक्षु हो, प्राण से प्राणा, वाचो हो वाचम, है ना, इसलिए वो परमात्मा है। ये लिखा परेश्वर। भाष्य देखिएगा। अथ यदिदम अस्मिन् ब्रह्मपुरे दहरम पुंडरीकं वेश्म दहरो अस्मिन् अंतराकाशस् तस्मिन् यत् अंतस्तत् अन्वेष्टव्यं तद्भाव विजिज्ञासितव्यम इत्यादि वाक्यम समाम्नायते। ये छांदोग्य में कहा गया कि यद यदिदम जो है छोटा सा पुंडरी का वैष्म, वैष्म मतलब गृह, वैष्म बोलते हैं गृह। हाँ, तो छोटा घर तो सब जानते हैं, मुंबई में सबका घर छोटा ही रहता है, गांव में तो बड़े बड़े होते हैं, है कि नहीं? और शहरों में, शहरों में क्या छोटा होता है कि बड़ा होता है? क्यों भाई?
छोटे ही होते हैं।
छोटे ही होते हैं। आपका घर तो बड़ा है। तो अश्विन ब्रह्मपुरे, तो ब्रह्मपुर ये शरीर है ब्रह्मपुर, शरीर हो गया ब्रह्मणापुति ब्रह्मपुर, है ना, ये ब्रह्म, हाँ ब्रह्मपुरम।
हाँ तो दहरम दहरम मतलब क्या? छोटा। ये छोटा सा जो कमल के गृह है, कमला हृदय कमल बोलते हैं इसको, छोटा सा गृह है ना, छोटा कह दिया। हाँ, और अस्मिन अंतराकाश, उसमें फिर छोटा सा आकाश बोल दिया, है ना, कमल के सदृश का गृह, उसमें जो छोटा आकाश कह दिया, है और तस्मिन यदंत, और उसके अंदर जो है उसका अन्वेषण करना चाहिए। इसलिए कह रही है जो तस्मिन जो सप्तम अंत दिया, इसलिए इसको क्या लेना चाहिए? भूताकाश लेना चाहिए, है कि नहीं? कि और क्या लेना चाहिए? जीव लेना चाहिए, परमात्मा लेना चाहिए, है ना? ये इसका ऊपर विचार है। हाँ, उसको क्या कह दिया? अन्वेषण करना चाहिए और उसको जानना भी चाहिए, ये कह दिया भगवान, है ना। हम्म, अच्छा जी। इत्यादि वाक्यम समामनायते। थोड़ी सी भामती लेता हूँ, देखिए आप लोग, है ना, नहीं तो छूट जाता है। तो कहते हैं कि अथ यद अस्मिन् ब्रह्मपुरे दहरम इति सूक्ष्म गुहा प्रायम, वो सूक्ष्म गुहा की तरह है, गुफा गुफा। पुंडरीक सन्निवेशम मतलब कमल के सदृश, सन्निवेश मतलब सदृश, कमल के सदृश ही है हृदय। हाँ। वैष्म मतलब स्थान, वैष्म का अर्थ स्थान है, ठीक है। हम्म। दहरो अस्मिन अंतर आकाश, और उसमें छोटा सा क्या है? आकाश है। दह, दहरो अस्मिन अंतराकाश, ठीक है। तस्मिन यत अंतः, उसके अंदर जो है उसका अन्वेषण करना चाहिए, अन्वेष्टव्यम, अन्वेषण करना चाहिए, ऐसा कह रहे हैं, ठीक है। आगमा आचार्य उपदेशाभ्याम श्रवणम च, हैं, ये अन्वेषण क्या है? बोलते हैं कि आगम मतलब शास्त्र हो गया आगम, हाँ, तो शास्त्र का श्रवण करना चाहिए किससे? आचार्य मुख से। इसलिए कहते हैं आगम आचार्य उपदेशाभ्याम श्रवणम च, और तद अविरोधिना तर्केण मननम च, और आगम और आचार्य के अविरोधी जो तर्क है उस तर्क के द्वारा मनन करना, इसका नाम हो गया अन्वेषणम, हो गया ना, ये बोलते हैं यहाँ पर। हम्म, मतलब श्रवण पूर्वक मनन करो, ये हो गया अन्वेषण। और फिर कह दिया कि विजिज्ञासितव्यम, विजिज्ञासितव्य क्या है, विज्ञा विजिज्ञासन क्या है? तो कहते हैं तत्पूर्वकेण च आदर निरंतर्य दीर्घकाला दीर्घकाल असेवितेन ध्यानाभ्यास परिपाकेन साक्षात्कारो विज्ञानम। तत्पूर्वक मतलब क्या है? श्रवण मनन पूर्वक। श्रवण मनन पूर्वक आदर भाव है कि नहीं? आदर पूर्वक ही श्रवण मनन करना पड़ता है भाई। <laughs> है कि नहीं? तत्पूर्वक मतलब श्रवण मनन पूर्वक आदर निरंतर्य दीर्घ काल असवितन। आदर भाव है और निरंतर करना है और एक दो दिन नहीं, दीर्घकाल तक करना पड़ता है अनुष्ठान। ठीक है? ध्यान अभ्यास परिपाकेन, फिर ध्यानाभ्यास का परिपाक हो जाएगा। ध्यान यहाँ पर निध्यासन है कि नहीं? तब जो साक्षात्कार होता है उसका नाम हो गया विज्ञानम। ठीक है ना? हम्म। तो विज्ञान क्या है? विशिष्टम भी तद ज्ञानम विज्ञानम। कहते हैं पूर्वेभ्य श्रवण मनन और ध्यान मतलब निधिध्यासन है ना, इसको करने पर ही ज्ञान विशिष्ट ज्ञान होता है, ऐसा कह रहे हैं, मतलब अपरोक्ष ज्ञान होता है। ठीक है। तद इच्छा विजिज्ञासितनम, ऐसे ज्ञान प्राप्त करने की जो इच्छा है इसी का नाम हो गया विजिज्ञासनम। हो गया। तो विजिज्ञासितव्य का अर्थ ये हो गया, ज्ञान के लिए श्रवण मनन निध्यासन करना चाहिए। हो गया ना, जिसको योग सूत्र में कहा गया सतो दीर्घकाल निरंतर्य सत्कार सेवितो दृढ़ भूमि, ये होता है। हम्म। अत्र संशयम आह, इसमें ये संशय है तत्र इति। योयम दहरे हृदय पुंडरीके दहर आकाश सुत, भाष्य में देखो, योयम दहरे हृदय पुंडरीके दहर आकाश, ये शरीर के अंदर जो है, है ना, <clears throat> जो हृदय पुंडरी का कमल के सदृश हो गया छोटा सा, और उसके अंदर जो छोटा आकाश कह दिया दहर आकाश सुत सकीम, भाष्य में देखो, सकीम भूताकाशो अथवा विज्ञानात्मा, और भूताकाश लेना चाहिए कि विज्ञानात्मा जीवात्मा को लेना चाहिए, अथवा परमात्मा इति संशयते, कि परमात्मा है ऐसा संशय है। ठीक है। <clears throat> अच्छा। कुतः संशय? संशय आपको क्यों हो रहा है? है ना? थोड़ी टीका देख लो। अत संशय में दे। तत्र प्रथमं तावद एवं संशय। पहला ये संशय हो रहा है। किम दहर आकाशात अन्यदेव किंचित अन्वेष्टव्यम विजिज्ञासितव्यम च उत दहर आकाश। ठीक है? ये जो छोटा सा आकाश है, इससे अन्य कोई अन्वेषण करना चाहिए, विशेष रूप से जानना चाहिए, अथवा दहरा आकाश को ही जानना चाहिए। तो क्या पक्ष हुआ? भूताकाश ले लो। ठीक है? यदापि दहरा आकाशो अन्वेष्टव्य, तदापि किम भूताकाशो वह शारीर आत्मा किम परमात्मा? ये देखो लिख दे यहाँ पर। <laughs> तो भूताकाश को लेना चाहिए कि शारीर मतलब कौन हो गया? जीवात्मा किंबा परमात्मा हो गया। ठीक है भगवान? हम्म, देख लो कहते हैं। <clears throat> अच्छा। संशय हेतु पृच्छति क्यों संशय हो रहा है? बोले कुतः शब्द से बोल रहा है। हम्म देखो कुतः संशय। अच्छा तद हेतु माह इसमें हेतु है कोई हेतु हो तब तो संशय होगा। तो भाष्यकार लिखते हैं आकाश ब्रह्मपुर शब्दाभ्याम ये तो आकाश शब्द आ गया दूसरा ब्रह्मपुर शब्द आ गया है कि नहीं? <clears throat> दो शब्दों को लेकर के। आकाश शब्दो ही अयम भूताकाशे परस्मिश्च प्रयोज्यमानो दृश्यते। भाष्य देखो, आकाश शब्द का प्रयोग दोनों में देखा जाता है, भूताकाश में देखा जाता है, परमात्मा के लिए भी देखा जाता है, दोनों में प्रयोग देखे जाते हैं, है ना? आकाश स्थलिंगात पहले हम लोगों ने विचार किया, आकाश शब्द परमात्मा में प्रयोग होता है, भूताकाश में तो होता है रूढ़ प्रयोग। तत्र किम भूताकाश इव दहर स्यात् किंवा पर इति संशय, है ना? हाँ तो कहते हैं भूताकाश को लेना चाहिए, है ना, किंबा क्या परमात्मा को लेना, ये संशय हो रहा है। भूताकाश एवं दहर, दहर शब्द से भूताकाश को लेना चाहिए किंबा परमात्मा को लेना चाहिए। तथा ब्रह्मपुरमिति, ब्रह्म ब्रह्मपुर शब्द आ गया। ब्रह्मपुरमिति किम जीवोत्र ब्रह्मनामा, ब्रह्मण ब्रह्मपुर मतलब क्या, ब्रह्म का पुर, ब्रह्म शब्द से क्या लेंगे, है ना? जीवो अत्र ब्रह्मनामा, जीव को यहाँ पर ब्रह्म शब्द से कहा जाता है, और तस्सइदम पुरम, है ना, ये ब्रह्म हो गया यहाँ पर कौन, जीव।
ब्रह्म जिसका नाम है, ऐसा जो जीव है, उस जीव का ये शरीर पुर है। इसलिए शरीर को कहा गया ब्रह्मपुर। अथवा परस्यैव ब्रह्मण पुरम ब्रह्मपुरम। जो परमात्मा जो परब्रह्म है, उसका ये शरीर है, इसलिए शरीर को कहा गया ब्रह्मपुर। अच्छा तत्र जीवस्य परस्य वा अन्यतरस्य पुरस्वामिनो दहराकाशत्व संशय। इसलिए संशय हो रहा है फिर। जीवात्मा है है ना, परमात्मा है, दोनों में से कौन है स्वामी? <laughs> पूरा स्वामी कौन है? है कि नहीं? जिसको दोहरा का शब्द से कहा जाता है, ये संशय हो रहा है ठीक? तत्र आकाश शब्द से भूताकाश रूढ़त्वात्। आकाश शब्द तो भूताकाश में रूढ़ है, इसलिए भूताकाश एवं दहर शब्द यदि प्राप्तम। दहर शब्द, दहर शब्दो यस्य, इसलिए दहर का अर्थ क्या हो गया? भूताकाश। तो ये प्राप्त हो रहा है। तस्य दहरातन आयतन अपेक्षा दहरत्वम है कि नहीं? इसको दहर शब्द से क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि छोटा सा है ना, छोटा स्थान होने से इसको दहर आकाश कह दिया। ठीक है। अच्छा, यावान आकाश शब्द क्यों कह रहे हैं इसको? यावान वा अयम आकाश तावान ऐसो अंतर्हृदय आकाश है कि नहीं? बाहर का आकाश जैसा है, अंदर का आकाश भी, अंतर्हृदय में जो आकाश है वो भी ऐसा है। इसलिए आकाश की उपमा दी गई, इसलिए इसको आकाश बोल दिया है। ऐसा देखो आगे लिखें, बाह्याभ्यंतर भावकृत भेदस्य उपमान उपमेय भाव। लेकिन आकाश तो एक ही है, दोनों में उपमान उपमेय भाव कैसे होगा? बोलते हैं बाह्य और आभ्यंतर को लेकर के उपमान उपमेय हो जाएगा। ठीक है, ऐसा कह रहे हैं। अच्छा, द्यावा पृथिव्यादि च तस्मिन् अंत समाहितम। देवलोक है, पृथ्वी आदि है, सारा लोग इसके अंदर समाहित है। समाहित मतलब प्रतिष्ठित है। ठीक, आकाश शब्द से क्यों कहा गया? अवकाशात्मक आकाश से एकत्वात्। क्योंकि अवकाश जो दे रहा है, ये आकाश तो एक ही है, चाहे बाहर का आकाश हो चाहे अंदर का आकाश हो। तो पहला पक्ष हो गया कौन? दहर आकाश कहने से किसको लेंगे? भूताकाश को लेंगे। अथवा जीव, अथवा जीव हो सकता है, अथवा जीवो दहर इति प्राप्तम। दहर शब्द से जीवो लेना चाहिए। क्यों? ब्रह्मपुर शब्दात। <laughs> क्यों ब्रह्मपुर शब्द का प्रयोग किया गया।
<clears throat> अच्छा, क्योंकि जीव संबंधी जो पूर है इसको ब्रह्मपुर कैसे कहोगे? जीवस्य इदम पूरम सत शरीरम ब्रह्मपुरम इति उच्यते, ये कह रहे हैं, है ना? क्योंकि ये शरीर तो जीव का होता है, परब्रह्म का तो शरीर होता नहीं है, ये कह रहे हैं। इसलिए जीव ही शरीर का स्वामी है। तस्य स्वकर्मणा उपार्जित, ये शरीर को उपार्जन किसने किया? परमात्मा ने किया कि जीव ने किया? भाई जीव ने किया। परमात्मा क्या को करेगा? परमात्मा की जरूरत क्या पड़ रही है? <laughs> भाई कर्म का उपार्जन कौन करता है? कर्म के जीव करता है, और क्या है? पाप पुण्य जो भी कर्म करेगा जीव ही करेगा। इसलिए स्वकर्मणा अपने कर्म से उपार्जित शरीर होता है। तस्य कहना है शरीरस्य स्व मतलब जीव, स्वकर्मणा जीव से संपादित जो कर्म है उस कर्म से उपार्जित होता है शरीर, है कि नहीं? हम्म, वही बीज बोया है ना, तो कर्म रूपी बीज बोया है तो फल भी तो वही करेगा ना। अच्छा, फल किसको मिलेगा? जिसने बीज बोया है वही उसी को फल मिलेगा। इसलिए जीव ही बीज बोया है फिर उन्हीं को शरीर रूपी फल मिल रहा है, है कि नहीं? भले ही दो भुगता रहे लेकिन जीव नहीं किया है सब। <laughs> ऐसा कह रहे हैं। अच्छा, आप कह रहे हैं भक्त्या च तस्य ब्रह्म शब्दवाच्यत्वम। हम्म, लेकिन भाई जीव को ब्रह्म कैसे कहोगे? बोलते हैं गौण से। भक्त्या च, भक्त्या, भक्ति का तृतीयांत हो गया भक्त्या। भक्ति मतलब यहाँ पर गुण, गुण, गुणा की समानता को लेकर के, है कि नहीं? इसलिए ब्रह्म शब्द का वाच्य हो जाएगा यहाँ पर जीव हो जाएगा। ब्रह्म शब्द का अर्थ जीव यहाँ पर ले लो, है कि नहीं? हम्म, अच्छा, बोलते हैं कि शरीर का मालिक परमात्मा क्यों नहीं होगा, जीव क्यों होगा? देखो ऐसा है ना, <clears throat> नहीं परस्य ब्रह्मणा शरीरणा स्वस्वामी भाव संबंधो अस्ति। भाई ये स्वस्वामी भाव है ना, स्व स्वामी, स्व मतलब यहाँ पर क्या है? स्वकीय। ये शरीर जो जीव का ना होगा, परब्रह्म का कैसे होगा? इसलिए स्वस्वामी भाव संबंध शरीर का जीव के साथ बनेगा, परब्रह्म के साथ नहीं बन सकता है, ये कह रहे हैं। तब तो सुखी दुखी हो जाएगा, फिर वो तो सुखी दुखी हो जाएगा ना, ऐसा है। तो भक्ति का मतलब क्या होगा? चैतन्य। वहाँ पर जो कह दिया भक्त्या च तस्य ब्रह्म शब्द वाच्यत्वम, क्योंकि ब्रह्म भी चेतन है और जीव भी क्या है? चेतन है कि जड़ है जीव? वो भी तो चेतन है ना। हाँ, इसलिए चैतन्य गुण के गुण के प्रयोग से जीव भी सत है, ब्रह्म भी सत है, ब्रह्म भी चेतन है, जीव भी चेतन है। इस प्रकार जो सादृश्य है, वो सादृश्य गुणों को लेकर के ये जीव को ही ब्रह्म शब्द से कह देते हैं। यही कहते हैं द्वैतवादी लोग, हम ब्रह्मास्मि जो है ना <laughs> तुम उसके सदृश हो, यही महावाक्य कहते हैं। अहम मतलब अहम ब्रह्म सदृश, मैं ब्रह्म के सदृश हूँ, ऐसे अर्थ करते ना वो लोग। <laughs> अच्छा, आगे बढ़ा जाए। तत्र ठीक है, पूर्व ये शरीर रूपी पूर्व का स्वामी हो गया जीव, है ना।
महाराज जी पिछली पंक्ति नहीं समझी नहीं परस्य ब्रह्मण।
हम्म। परस्य ब्रह्मणा, जो परब्रह्म है ना, उसका शरीर के साथ स्व स्वामी संबंध नहीं होगा, ये बोलते हैं। पूर्व पक्षी न कह रहा है, है ना। पर परब्रह्म तो असंग है, परब्रह्म तो असंग है ना, हाँ, उसका किसके साथ अपनापन है बताओ?
समझा किसी के साथ संबंध नहीं है।
हाँ, तब आप किसी मकान में किराएदार रहते हो, है कि नहीं, तो आप उसके मालिक हो क्या? तो रहना मात्र से थोड़ी मालिक हो जाएगा, रहना मात्र से मालिक नहीं ना होगा, संबंध नहीं है आपका, चाहे टूटे फूटे कुछ भी हो, क्या मतलब। इसी प्रकार <laughs> ये तो किराएदार की तरह है ये परब्रह्म, उसके क्या संबंध है शरीर के साथ? किसी संसार में उसका संबंध ही नहीं है, जीव का तो हो सकता है, इसलिए बोल रहा है। ठीक है, परस्य ब्रह्मणः शरीरणा स्वस्वामी संबंधो अस्ति नहीं अस्ति, ऐसा करो। ठीक है। हम्म। अच्छा, तो ये बताओ महाराज, यदि जीव हो गया मालिक तो पूरे शरीर में रहना चाहिए ना, फिर हृदय में क्यों रहता है? ये शरीर के एक देश में क्यों रहता है? अरे देखो, पूरा शरीर जीव का होने पर ही पूरे शरीर में रहेगा ये कोई जरूर नहीं है, हृदय में रहेगा। जैसे राजा का पूरा हो गया नगर, राज्य ही पूरा राजा का होता है, क्या पूरे राज्य में रहता है क्या राजा? नहीं रहता है। जैसे एक देश में महल के अंदर रहता है, है कि नहीं? राज्य में एक नगर होता है, राजधानी होता है, राजधानी में एक मकान होता है, मकान के अंदर एक होता है <laughs> विशेष स्थान, उसी में राजा रहता है। इसी प्रकार ये जीव, ये जीव का पूरा राज्य कौन हो गया? शरीर। शरीर के अंदर हृदय रहता है, हृदय के अंदर ये जीव रहता है। एक साथ नाश्ता कर लेना।
ये बोलते हैं यहाँ पर। तत्र पुरस्वामिना पुर एकदेशे अवस्थानं दृष्टम यथा राज्ञः। हो गया ना भाई, ऐसे बोलते हैं। अच्छा, जैसे दृष्टांत दे दिया यथा राज्ञ, जैसे राजा का होता है। मन उपाधिकश्च जीव, मन रूपी उपाधि किसका है? जीव का है। इसलिए मन उपाधि वाला हो गया जीव। और मन कहाँ रहता है? हृदय में रहता है। हृदय को क्या बोलते हैं? <laughs> मनश्च प्रायण हृदये प्रतिष्ठितम। मन यद्यपि पूरे शरीर में जाता है लेकिन रहता तो हृदय में। मनश्च प्रायण हृदये प्रतिष्ठितम ऐसा कह दिया। इति अतः जीवस्य एव इदं हृदये अंतरवस्थानम, है ना। और इसलिए जीव हृदय के अंदर रहता है, ये कह दिया। और दहरत्वम अपि तस्यैव, और दहरा भी जीव ही होगा, दहरत्व जो परिमाण वो जीव का होगा। आगा आराग्र में तो आरा के अग्रभाग में जैसे रहता है ऐसे सादृश्य कहा गया है ना, अवकल्पते। लेकिन इसको आकाश शब्द से कैसे कह दिया? आकाश उपमितत्वादि, आकाश के सदृश है ये। क्यों कह दिया? मतलब ब्रह्म अभेदा विवक्षया भविष्यति, क्योंकि जीव ब्रह्म से थोड़ी भिन्न है, ब्रह्म से तो अभेद अभिन्न न है। ब्रह्म का अभेद की विवक्षा से इस जीव को भी क्या कहते हैं? आकाश कह देते हैं, क्योंकि ब्रह्म तो व्यापक है ना, आकाश व्यापक है। एक्चुअली ब्रह्म के अभेद की विवक्षा से जीव को आकाश शब्द से कह दिया है ना। ये पूर्व पक्ष है भगवान। न चात्र दहरस्य आकाशस्य अन्वेषत्वम, ये कह रहे यहाँ पर, है ना। हम्म। न चात्र दहरस्य, क्या लिखा है? हाँ, आकाशस्य अन्वेषितव्यम विजिज्ञासितत्वं च श्रूयते। ये जो दहरा आकाश है वो अन्वेषण नहीं है, विजिज्ञासितव्य नहीं है, है कि नहीं? ऐसा नहीं सुना गया है। तस्मिन यद अंतः इति परविशेषणत्वेन उपादानात् इति, क्योंकि उसके अंदर जो है ये बोल दिए, है कि नहीं? हाँ, तो हृदय हो गया, हृदय के अंदर जो आकाश है उसके अंदर जो है, है कि नहीं? हाँ, इसलिए यहाँ पर भूताकाश को नहीं लेना चाहिए, यहाँ पर किसको लेना चाहिए? जीवात्मा को लेना चाहिए। ये पूर्व पक्षी हो गया, ठीक है भगवान। तो दो पक्ष हो गया, पहला कह दिया भूताकाश, उसके बाद क्या कह दिया, है ना, जीव कह दिया। इसलिए वही यहाँ पर अन्वेषणीय है, वही विजिज्ञासितव्य है, परमात्मा नहीं। ये पूर्व पक्ष है। अतः उत्तरम ब्रुवः, इसका उत्तर दिया जाएगा परमेश्वर इति, इसके ऊपर भामती है भगवान। देखो, हम्म, तत्र प्रथमं तावत् भूताकाश एव दहर इति पूर्वपक्ष, ये हो गया। एष तो बहुतर उत्तर संदर्भ विरोधात् तुच्छः पूर्वपक्ष इति अपरितोषेण पक्षांतरम आलम्बते पूर्वपक्षी। देखो ऐसा है, ये भूताकाश तो को लेना ये निकृष्ट पक्ष है, इसलिए बहुतर है ना, बहुतर और उत्तर संदर्भ के साथ विरोध हो रहा है, है ना। हाँ, इसलिए ये जो पूर्व पक्ष है भूताकाश को मानना ये तो तुच्छ हो गया। तुच्छ का मतलब निकृष्ट हो गया। इसलिए पहला पक्ष में है ना संतुष्ट न होकर के अपरितोषण, इसलिए पक्षांतरम आलम्बते, पक्षांतर कौन हो गया? जीव हो गया, है ना। हम्म, ये पूर्व पक्ष, इसलिए कह दिया अथवा जीवो दहर इति प्राप्तम, प्राप्तम युक्तम। प्राप्तम के बाद पूर्ण विराम है नहीं ना?
नहीं है।
हाँ, युक्तम, ठीक है। अच्छा जी, जीव को क्यों लेना चाहिए? आधेयत्वाद विशेषाच्च पूरम जीवस्य युज्यते। ये देखो, ये जो शरीर है ना वो जीव का होगा, है कि नहीं? क्योंकि आधेय हो गया ना, हाँ, जीव हो गया आधेय, है कि नहीं? आधेयत्वाच्च, और दूसरा क्या लिखा है? दूसरा लिखा है विशेषाच्च, हाँ विशेष भी है, जीव विशेष है, है ना। इसलिए पूरम जीवस्य, इसलिए जीव हो जाएगा, ये, ये जो शरीर हो गया जीव का हो गया, ऐसे कह रहे भाई। अदेहो न ब्रह्मण युक्त, है कि नहीं? ये श्लोक है ये। आधेयत्वाद विशेषाच्च पुरम जीवस्य युज्यते, देहो न ब्रह्मणो युक्तो हेतुद्वय वियोगतः। ये कह रहे असाधारण्य न ही विपदेशा भवन्ति, ऐसा कह दिया। देखो आगे, पहला आधेय हो गया और विशेष हो गया, है कि नहीं? इसलिए जीवस्य पुरम युज्यते, ये शरीर जो है वो जीव का है, है ना। देहो न ब्रह्मण युक्त, क्योंकि ये ब्रह्म का ही शरीर नहीं हो सकता है, क्योंकि हेतु द्वय वियोग तो ये दो हेतु ब्रह्म में घटेगा नहीं, क्योंकि ब्रह्म आधेय कहाँ होगा? ब्रह्म तो सबका आधार है। ये शरीर में जो रहता है आधेय, आधेय कौन हो गया? जीव हो जाएगा ना, लेकिन परब्रह्म आधार है कि आधेय है?
आधार।
आधार है, वो आधेय नहीं होगा, जीव हो सकता है। और विशेष परब्रह्म विशेष है कि सामान्य है? वो तो सामान्य, जो सामान्य है वो तो शरीर के, शरीर के अंदर कैसे रहेगा?
सामान्य है।
<laughs> जैसे भंडारा वगैरह होता है ना, हम लोग कराते हैं ना भंडारा वगैरह, जो विशेष व्यक्ति होते हैं ना, तो कहीं भी बैठेगा कि विशेष स्थान पर बैठेगा?
विशेष स्थान पर।
और सामान्य फकड़ जैसे हो तो तो कहीं भी बैठ जाएगा वो, उनको बताने की कोई ज़रूरत नहीं, वो जहाँ खाली है वहीं बैठ जाएगा। <laughs> इसी का परब्रह्म तो सामान्य, तो उसका क्या होगा, शरीर क्या होगा उसका? <laughs> वो तो सामान्य, कहीं भी रहेगा वो। <laughs> उसका विशेष स्थान नहीं हो सकता है। इसलिए जीव का शरीर होगा, क्योंकि <laughs> इसलिए जीव विशेष ना है, देहो न ब्राह्मण युक्त हेतु दय वियोग ऐसा कह दिया। <laughs> अच्छा, इतने में रखा जाए। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति।